नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Guru यूट्यूब चैनल पर। आज हम Kojiglo gel के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Kojiglo gel का मुख्यतः उपयोग सुंदर त्वचा और चमकदार त्वचा बनाने के लिए किया जाता है। आइए इस जेल के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह जेल कैसे काम करता है, कहाँ इस्तेमाल होता है, इस जेल के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस जेल से जुड़े सभी आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखें। अल्केम लैबोरेटरीज कंपनी का 20 ग्राम का यह जेल आपको चार सौ रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगा। बात करते हैं इस जेल में मौजूद कंटेंट के बारे में। Kojiglo gel में kojic acid two percent, arbutin one point five percent, octinoxate seven point five percent, pine bark extract two percent और Allantoin zero point four percent यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद Kojic acid त्वचा की गहरी परतों में मेलेनिन उत्पादन को कम करता है और त्वचा की मलिन किरण यानी कि डिस्कलरेशन का मुकाबला करने में प्रभावी होता है। और आर्ब्यूटिन यह एक स्किन लाइटनिंग एजेंट है। यह टायरोसिनेस अवरोध द्वारा मेलेनिन के गठन को रोकता है। और ऑक्टिनॉक्सेट यह एक सन प्रोटेक्टिव एजेंट है। यह एक सनस्क्रीन के रूप में कार्य करता है और त्वचा को यूवीबी किरणों से प्रेरित कालापन और क्षति से बचाता है। और Pine bark extract यह हाइलुरोनिक एसिड के उत्पादन को बढ़ाता है और त्वचा की इलास्टिसिटी बनाए रखता है, त्वचा को हाइड्रेट करता है, त्वचा को चिकना करता है और झुर्रियों को कम करता है। और Allantoin यह त्वचा को नरम और कोमल बनावट देता है। यह एक एंटी एजिंग एजेंट भी है जो त्वचा कोशिका रीजनरेशन की सुविधा प्रदान करता है। बात करते हैं इस जेल के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग सूखापन की रोकथाम और चिकनाई बढ़ाने के लिए किया जाता है और साथ ही त्वचा की जलन रोकने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और साथ ही जख्म भरने के बाद दाग धब्बों को मिटाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और साथ ही सूर्य विकिरण से त्वचा की रक्षा करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और साथ ही त्वचा को मुलायम बनाने के लिए, त्वचा सुंदर और चमकदार बनाने के लिए और साथ ही मेलेनिन का अति उत्पादन रोकने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और साथ ही त्वचा की जलन और मुहासे की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस जेल का इस्तेमाल करते हैं। यह त्वचा की इलास्टिसिटी बनाए रखता है, त्वचा को हाइड्रेट करता है, त्वचा को चिकना करता है और साथ ही झुर्रियों को कम करता है। इन सारी समस्या में यह जेल बहुत फायदेमंद होता है। बात करते हैं इस जेल से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपको इस जेल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट्स महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस जेल से आपको जलन, खुजली, लालिमा और इस्तेमाल वाली जगह पर रिएक्शन आना यह साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं यह जेल इस्तेमाल करने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस जेल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस जेल का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म करिए ताकि आपको ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि इस जेल का इस्तेमाल गर्भवती महिला या फिर स्तनपान करने वाली महिला को करना हो तो गायनाकोलॉजिस्ट की सलाह जरूर लें, उसके बाद इस जेल का इस्तेमाल करें।
और याद रखिए, यह जेल सिर्फ बाहरी इस्तेमाल के लिए ही है। और साथ ही इस जेल को इस्तेमाल करने से पहले और बाद में अपने हाथों को अच्छे से धो ले, उसके बाद इस जेल का इस्तेमाल करें। और याद रखिए दोस्तों, इस जेल को सिर्फ अफेक्टेड एरिया पे ही इस्तेमाल करें। बात करते हैं इस जेल को इस्तेमाल करने के सही तरीके के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस जेल का इस्तेमाल आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ ले। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस जेल का इस्तेमाल करने का तरीका अलग हो सकता है, इसलिए इस जेल का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। दोस्तों, पहले अपने मुंह को धोए और सुखाए और जेल लगाने से पहले किसी भी मेकअप को पूरी तरह से हटा दे। जेल की एक पतली परत को त्वचा के प्रभावित क्षेत्रों पर लागू करें और याद रखें कि यह जेल आपकी आँख या फिर मुंह में ना जाए। इसे दिन में एक या फिर दो बार लगा सकते हैं या फिर अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार भी इस जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको इस video से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो video को लाइक करिए और Medical Guru चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाली video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।